आप सभीता स्वागते फिर से JP Planning and Construction YouTube चैनल पर तो आज हम देखेंगे 200 स्क्वेर फीट में केसे 4BS के प्लान होगा और केसे हम करेंगे तो उसका जो भीव है वो अच्छा लगेगा और उसका वाल क्या रहेगा और रूम का सब डाइमेंशन क्या रहेगा और विंडो कहां पर कितना वाइड रहना है वो सब के बारा में पूरा डिटेल्स में आज बात करेंगे ठीक है तो अगर आप एसे प्लान बनाना चाहते हो तो हमको कंटार्ट कर सकते हो हमारा जो कंटार्ट नंबर है वो आपका डेस्क्रिसम बॉक्स में दिया है तो तुरन जाके आप छेक कर लिजे एक बार तो अगर यह वीडियो आप हमारे चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो फ्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि जब भी वीडियो ने वीडियो अप्लोड होगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो चलिए शुर क प्लान है ठीक है तो अगर आपको भी चाहिए तो आप हमें कंटर्ट कर सकते हैं तो चलिए शुर करते हैं तो यहां पर जो एंट्री हमारा है यह इस के तरफ है तो पहले हम डिरेक्शन एक बार चेक कर लेते है जो की डिरेक्शन यहां पर आप जैसे कि देख सेक्तों ये ये west ये north जोने ये south है . तो ये हो गया हमारा पुरा direction , उसके बाद हमारा plot का dimension है है . ये उसके बाद यहां पर यहां पर पिंसकी है तो यह जो हमारा house है यह east facing plan है ठीक है तो इस से हम entry करेंगे तो पहले हम drawing area में आएंगे जिसका size 12 feet by 10 feet 10 inch का ठीक है तो drawing area जो है आपका काफी बड़ा है इसमें आप सोफा बगरा डाल सकते हो उसके डाइने तरफ ही आपको पुजा रूम मिल जाएगा जो इसका डिरेक्शन न आगे को एक store मिल जाता है जहां पर आपका कुछ सामान हो या कुछ चीज हो वहां पर रख सकते हो जो कि 6 feet by 5 feet 8 inch का ठीक है उसके बाद आप drawing area से entry करेंगे तो आप dining come living area में आएंगे तो यहां पर जो dining come living area है यहां पर काफी बड़ा दिया है जो कि यहां पर dining set लगा सकते हो और सोफा भी डाल सकते हो और इस साइड में आप एक LCD बगरा भी लगा सकते हो जिसका size 25 feet 6 inch into 20 feet 8 inch का ठीक है आपको काफी dining come living area काफी बड़ा मिलेगा उसके left side में ही आपको bedroom 1 मिल जाएगा ठीक है जो कि 12 feet by 11 feet का आपको एक bedroom मिलेगा ठीक है तो उसके बाद आपको एक kitchen मिले जो कि south east corner में है जिसका size 10 feet by 8 feet का तो उसके पूरा सामने ही dining के बाद आपको स्तियार केस मिलेगा जिसका size 11 feet by 8 feet का तो इस साइड जो है वो आप है तो एसे आप जाकर एसे घूंके डाइने तरफ clockwise उपर चड़ोगे ठीक है तो उसके बाद उसके डाइने तरफ आपका master bedroom 1 आ mill ट齐गा श्रड़वका मिल जाएगा जिसके बाद उसके बाद इधार आपको मास्क्तर बेजरों मिल जाएगा इसका size 11 feet 10 in ch by 14 feet है, ठीके, तो इसका भी आपको attached toilet मिल जाएगा, जिसका size 6 feet 10 inch by 5 feet 10, ठीके, तो उसके बाद आपको यहाँ पे common toilet मिलेगा, जिसका size 8 feet by 6 feet का है, ठीके, तो उसके बाद आपको bedroom 2 मिल जाएगा, जिसका size 12 feet by 11 feet 10, इसका, तो यह हो गया आपका पूरा जो है विल्डिंग का पूरा डामेंशन ठीक है उसके बाद हम बात करेंगे कि यह जो वाल सब है यह वाल क्या है ठीक है तो यहां पर जो भी वाल है यह पूरा 10 इंची दिया है कि टौलेट का है यहां पर पैसरन के लिए जो यूज है वह फाइप जरा प्राक्स क्ट कि उसके बाद विंड नीग के बाद करेंगे तो यहां पर जो सब का है तो नटो का जो शाईउच में यहां पर यहां पर विंड़ symbolism का यहां है आप स्था उड़ व्诉्त है और उंडो 1 जो जहां पर गिया है तो उंडो 1 का साइज 4ft.by 4ft. का है ठीक है उसके बाद उंडो 2 आता है तो उंडो 2 जहां पर दिया है यहां पर जो जो पूजया रूम का उंडो 2 ही दिया है तो इसका साइज जो है 3 feet by 4 feet रहेगा उसके बाद जो ventilator है यहाँ पर common toilet का और अटास toilet का इसका साइज 2 feet by 2 feet आपको मिलेगा उसके बाद हमारा आता है सब डोर यहाँ पर जो main door है यहाँ पर main door का साइज है वो 4 feet 10 inch by 7 feet का है उसके बाद D1 जो सब है वो 3 feet 2 inch by 7 feet का है जो कि आपका पूरा जो bedroom का entry रहता है उसका D1 है और D2 जो है वो 3 feet by 7 feet का है और D3 जो है जो toilet का 2 feet 6 inch by 7 feet का तो यह हो गया आपका पूरा 2000 square foot का 4 BSK प्लान तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को जरूर सब्स्क्राइब कर दीजे और बेल आइकन जो बन जाएगा तो उसको all पे डाल दीजे क्योंकि जब भी एसा प्लान आपके लिए में लेके आउंगा तो आपको notification मिल जाएगा अगर आप एसा प्लान बनाना चाहते हों तो आपको हमारा जो number हो description box में मिल जाएगा तो आप जाकर हमको contact कर सकते हैं